गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ एक बार फिर से नए सीरीज़ के माध्यम से। मैं उत्तर प्रदेश यूपीओ के एग्ज़ाम के लिए आपको जो सिलेबस दी की है, जिसमें खास करके सीआरपीसी, आईपीसी, एविडेंस और पुलिस एक्ट, जो मैं कोशिश करूँगा कि आपको जो सिलेबस है उसे मैं पूरा करूँगा। दोस्तों, मेरे साथ मेरे चैनल पर जुड़े रहें। और मैं बीच में ब्रेक लिया था और मेरा मेंस का एग्ज़ाम चल रहा था, इसी उस इसी वजह से मैंने ब्रेक ब्रेक लिया। फिर उसके बाद में कुछ समय जो है मैंने थोड़ा अपना रेस्ट किया। फिर आज से मैं शुरुआत करता हूँ। दोस्तों, मेरे चैनल पर बने रहें। और आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि किताबें खरीदी जाती हैं, लेकिन किताबें जो है एक कहावत है कि पढ़ी नहीं जाती है। तो जिस माध्यम से है कि हमारा कहने का मतलब है सभी के पास मीटर होते हैं, लेकिन रहने का वो कहने का तात्पर्य है कि अपडेटिंग का जो है वो डेली अपडेट नहीं रहता है। इस वजह से मैं जो है कि वो पढ़ाई करने में जो है थोड़ी बहुत कमियां हो जाती हैं, एक दो नंबर या चार नंबर से इंसान का आदमी को जो है प्री या मेंस प्री रुक जाता है, जिसकी वजह से उससे बड़ी खामियां भुगतनी पड़ती है। मैं दोस्तों वो नहीं चाहता हूँ कि खामियां भुगते, आप मेरे चैनल पर बने रहें। मैं एक सीरीज के माध्यम से जो आपके सामने डिस्प्ले पर है, मेरे पास कोई टेक्निकल इतना हाई टेक्निकल नहीं है, मैं खुद रीड कर रहा हूँ, उसके बाद में आप लोग को भी दे रहा हूँ। और <clears throat> यही आपसे मैं उम्मीद है कि आप मेरे चैनल को अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप ज़रूर लाइक दीजिएगा और हो सके तो आप जो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ये देखिए, दंड प्रक्रिया संहिता है उन्नीस सौ तिहत्तर है, जो इसका वन लाइनर है। ये स्रोत है ला फाइटर से हमने जो है ली है। अगर <clears throat> कोई क्या नाम है मिस्टेक होती है या त्रुटि होती है तो उसमें क्षमा चाहता हूँ। और जो चीज़ें होती है आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, उसका जरूर हम विचार करेंगे। ठीक है, अब ये देखिए प्रारंभिक तरीके से क्या है। ये देखिए जमानत का प्रोविजन दिया गया है। जमानत के प्रयोजन के लिए अपराधों को दो वर्गीकरण दो वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला क्या है, जमानती है और दूसरा अजमानती है। तो अब देखते हैं जमानती अजमानती क्या चीज़ है। जमानती अपराधों में अभियुक्त यदि जमानत पर छोड़ देने तैयार होता है तो उसे जमानत पर छोड़ दिया जाएगा। क्या है, जमानती अपराध में अभियुक्त जमानत देने के लिए तैयार होता है तो उसे जमानत पर छोड़ दिया जाएगा, लेकिन अजमानती मामले में अभियुक्त को जमानत पर छोड़ा जाना न्यायालय के विवेकाधीन पर निर्भर करता है। जो अजमानती अपराध है वो के किसके जो है एक जमानती अपराध जो है एक उसको अधिकार मिल जाता है, लेकिन अजमानती जमानती अपराध में जो है न्यायालय के विवेकाधिकार पर निर्भर करता है, ये छोड़े या न छोड़े।
आज जमानतीय अपराध का तात्पर्य, जमानतीय अपराध का तात्पर्य जमानत पर छोड़े न जाने से है। अजमानती अपराध में न्यायालय मामले को गुणागुण या अन्य परिस्थितियों में विचार करके ही अभियुक्त को जमानत पर छोड़ देने के छोड़ सकता है या इनकार कर सकता है। दोनों चीजें कर सकता है, छोड़ सकता है या इनकार कर सकता है। ओके, अब देखते हैं एक केस है मोती राम वर्सेस मध्य प्रदेश राज्य ए आर उन्नीस सौ अठहत्तर सुप्रीम कोर्ट पंद्रह सौ छियानवे मामले उच्चतम न्यायालय ने यह मत व्यक्त किया जमानत का एक नियम है तथा निरोध कारावास अपवाद है। ओके, जमानती मामले में जमानत का अधिकार के रूप में मांग की जा सकती है। जो जमानती मामले में है वो जमानत के अधिकार के रूप में मांग की जा सकती है। दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर के परिशिष्ट का के अंतर्गत प्रथम सूची में दी गई है, जिसमें अपराधों का वर्गीकरण किया गया है। भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत अपराधों को जमानती और जमानती बताया गया है, लेकिन अन्य विधियों के अंतर्गत आने वाले अपराधों के बारे में सूची फर्स्ट और सूची सेकंड में बताया गया है। यदि अपराध में तीन वर्षों है उससे अधिक के कारावास दंडनीय है तो वह जमानतीय और संज्ञेय होगा, और तीन वर्ष से कम है तो कारावास से दंडनीय हो तो जमानतीय और असंज्ञेय होगा। जो कहने का तात्पर्य है तीन वर्ष से अधिक के जो कोई अपराध होते हैं वो जमानती अजमानती होते हैं और असंज्ञेय होते हैं। अगर तीन वर्ष से कम के जो अपराध होते हैं तो वो आज जमानती होते हैं और असंज्ञेय होते हैं। तो अजमानती जो है संज्ञेय असंज्ञेय के लिए हम भी देखेंगे संज्ञेय असंज्ञेय क्या चीज़ है। कहने का तात्पर्य है कि जो है जमानत का जो है डेफिनेशन जो है टू ए में अवेलेबल में दिया गया है कि जमानत क्या चीज़ होती है। जमानत वो चीज़ है जो प्रथम जो है प्रथम सूची में बताया गया या किसी अन्य विधियों में बताया गया है, उसी अपराध को जो है जमानत जमानत कहते हैं। अब कहने का तात्पर्य है कि जो जमानत मतलब जो है एक तरीके से जमानती में है जो संज्ञेय अपराध और असंज्ञेय अपराध है, इसका जो टर्म है मैं आने नेक्स्ट वाले भी क्या नाम है से भी बताऊंगा कि क्या चीज़ होती है। अब एक केस है rail property unlawful possession act के अधीन जो है सभी अपराध जमानती हैं। Rail property unlawful possession act के अधीन जो है कोई इसके एक्ट के जो है रेल की प्रॉपर्टी होते हैं उसके कोई कब्जे से संबंधित एक्ट है तो नाइनटीन उन्नीस सौ छाछठ के अधीन जो है अगर उससे कोई अपराध होता है तो सभी अपराध जो है आज जमानती होंगे। एक केस है भारत संघ बनाम भारत संघ 2004 क्रिमिनल लॉ जनरल तथा एक धारा आठ। आरोप संहिता में परिभाषित नहीं है, जो है आरोप जो है संहिता में परिभाषित नहीं है। परिवारवाद कंसर्न के मजिस्ट्रेट के समक्ष किया जाता है। प्रथम सूचना रिपोर्ट सदियों पुलिस थाने के भाषाधक अधिकारी को की जाती है। जो प्रथम सूचना रिपोर्ट है वो कहाँ की जाती है? सदियों पुलिस थाने के भाषाधक अधिकारी संज्ञेय अपराध सूचना अन्य भाषाधक अधिकारी को की जाती है। ओके, अब देखते हैं कर सकती हैं, लेकिन मामले का अन्वेषण घटना क्षेत्र से संबंधित थाने के पुलिस अधिकारी द्वारा किया जाता है। लेकिन धारा एक सौ छप्पन टू में उपबंधित है कि ऐसे किसी मामले पुलिस अधिकारी या किसी कार्रवाई को किसी भी प्रकरण के इस आधार पर प्रश्नगत नहीं किया जाएगा कि वो मामला ऐसे है जिसका अधिकारी इस धारा के अधीन अन्वेषण करने के लिए सशक्त नहीं था। असंज्ञेय अपराध आगे असंज्ञेय अपराध की सूचना एनसीआर, इसको कहा जाता है एनसीआर से संबंधित क्षेत्र थाने के भाषा अधिकारी दी जाएगी। असंज्ञेय अपराध से संबंधित अन्वेषण पुलिस अधिकारी संबंधित मामले को विचार करने को सुपुर्द की जाएगी। अधिकतर अगर मजिस्ट्रेट को आदेश से ही जो क्या करेगा, अन्वेषण करेगा। एनसीआर आपका एफआईआर जो एनसीआर दर्ज करने के बाद में थाने के भाषाधिक अधिकारी आपको जो है वो क्या आपको रह जाए, आपको कहेगा कि आप जाकर मजिस्ट्रेट से ऑर्डर लाइए। फिर उसके बाद उसी मैटर्स में जो है थाने के भाषा अधिकारी के क्या नाम है मजिस्ट्रेट के आदेश के अनुसार ही वो जो है अन्वेषण करेगा। ठीक, अब देखते हैं एक सौ पचपन दो में बताया गया है, किस सेक्शन में बताया गया है, एक सौ पचपन दो में बताया गया है। गिरफ्तारी और यूँ अन्वेषण के प्रयोजन के लिए अपराध, गिरफ्तारी और यूँ अन्वेषण प्रयोजन के लिए अपराध के दो वर्ग विभाजित किए गए हैं। क्या किए गए हैं, एक होता है कॉन्जेबल ऑफेंस, कॉन्जिनेबल ऑफेंस और एक होता है नॉन कॉन्जिबल ऑफेंस। संज्ञेय अपराध में पुलिस अभियुक्त को की गिरफ्तारी यूँ अन्वेषण मजिस्ट्रेट के आदेश के बिना कर सकती है। क्या है, जो संज्ञेय अपराध में पुलिस अभियुक्त की गिरफ्तारी तो अन्वेषण मजिस्ट्रेट के आदेश के बिना कर सकती है, जबकि असंज्ञेय मामले में मजिस्ट्रेट के आदेश से ही अभियुक्त की गिरफ्तारी एवं अन्वेषण कर सकती है। इसके लिए शिकायतकर्ताओं को मजिस्ट्रेट के आदेश में लाना होता है। अब विचारण के प्रयोजन के लिए मामले को दो वर्गों में विभाजित किया गया है। विचारण के प्रयोजन के लिए मामलों में दो वर्गों में विभाजित किया गया है, वारंट केस तथा समन केस। क्या किया गया है, वारंट केस तथा समन केस। अब देखते हैं, इंपॉर्टेंट ये है जो सवाल बनते हैं और पूछ भी लेते हैं प्री के, प्री के पॉइंट आउट से। ये कहता है दो वर्ष से अधिक अवधि के लिए, यहाँ जो है आप एक क्या नाम है आप हाईलाइट कर लीजिएगा, दो वर्ष से अधिक अवधि के कारावास से दंडनीय, यानी दो वर्ष से अधिक है, अधिक शब्द है, अधिक अवधि के कारावास से दंडनीय वारंट का मामला होता है। क्या होता है, वारंट का मामला होता है, दो वर्ष तक कारावास से दंडनीय मामला जो दो वर्ष तक है, यहाँ देखो तक है और वहाँ अधिक है। ये वर्ड आपको आपको जो है कंटेस्ट करना है कि अधिक है और तक है, यानी अप टू है, मोर देन है, तो टू वर्ष में क्या मोर देन है, यहाँ अप टू है। ओके, कारावास से दंडनीय मामला समन मामला कहलाता है। वारंट के मामले में, वारंट मामले में कुछ मामले का विचारण करने के साथ सेशन न्यायालयों को दिया गया है। ऐसे मामले में समान बोलचाल में सेशन मामला कहा जाता है, जिसे राजद्रोह, जैसे राजद्रोह एक सौ चौबीस ए, विवाह का दुष्प्रयोग एक सौ इकतीस, किसी व्यक्ति की मृत्यु से दंडनीय अपराध के लिए दोषित करने का आशय से मिथ्या साक्ष्य देना गणना एक सौ चौरानवे, साक्ष्य विलोपन धारा 201, हत्या 302, आजीवन कारावास के दंडादेश के अधीन व्यक्ति द्वारा हत्या 303, हत्या के कोर्ट में न आने वाला अपराधी मानवबद्ध जो 304, दहेज मृत्यु 304 बी, शिशु शिशु आदि की आत्महत्या किए जाने के दुष्प्रयोग 305, आत्महत्या किए जाने के दुष्प्रयोग 306, हत्या का प्रयास, हत्या का प्रयत्न 307, अपराधी मानवबद्ध का प्रयत्न 308, हत्या करने के लिए व्यापार या अपहरण धारा तीन सौ चौसठ, फिरौती या आदि के लिए व्यापार अपहरण तीन सौ चौसठ ए, बलात्कार के लिए तीन सौ छिहत्तर, डकैती धारा तीन सौ पंचानवे, हत्या सहित डकैती धारा तीन सौ छिहत्तर, गिरे आदि की नष्ट करने के आशय से आगिन या विस्फोट पदार्थ द्वारा दृष्टि धारा चार सौ छत्तीस। उक्त मामले में उदाहरण है तथा पूर्ण नहीं है। कुछ वारंट मामले जो प्रथम और मजिस्ट्रेट द्वारा विचारी होते हैं, न्यायिक कार्रवाई के मिथ्या साथ देने धारा सौ तिरानवे, उत्लेपन या उपेक्षापूर्ण कार्य से मृत्यु कारित करना धारा तीन सौ चार का व्यपहरण धारा तीन सौ तिरसठ, किसी व्यक्ति को गुप्त रीत या सदोष प्रतिरोध करने के आशय से व्यपहरण अपहरण धारा तीन सौ पैंसठ, प्रकृति के विरुद्ध अपराध द्वारा धारा तीन सौ सतहत्तर, कूट रचना धारा चार सौ पैंसठ, किसी विवाहित स्त्री के प्रति क्रूरता करने के लिए दंड चार सौ अट्ठानवे ए। इसी प्रकार कुछ अपराध ऐसे हैं जिनका विचारण कोई मजिस्ट्रेट कर सकता है। कहने का तात्पर्य है कि कुछ वारंट मामले तथाकथित सेशन मामले का विचारण सेशन न्यायालय द्वारा ही किया जाता है। वारंट के मामले में दो प्रकार के होते हैं, पुलिस रिपोर्ट पर आधारित मामले एवं पुलिस रिपोर्ट अर्थात संस्थित मामले अर्थात परिवारवाद मामले। दोनों मामले के विचारण प्रक्रिया के अलग अलग दी गई है। समन मामले के विचारण की प्रक्रिया अलग अलग दी गई है। समन मामले में समन मामले के विचार की प्रक्रिया अलग दी गई तथा शमन के मामले कुछ वारंट मामले विचार की प्रक्रिया संक्षिप्त विचार द्वारा निपटाने का पूर्वी प्रावधान है। धारा दो सौ तिरसठ द्वारा दो सौ पैंसठ में किया गया। यही भी उल्लेखनीय है, संक्षिप्त विचार भी समन <coughs> के मामले में विचार ही प्रक्रिया अपनाई जाती है। लेकिन ऐसे प्रक्रिया जो धारा 260 में प्राकृतिक मजिस्ट्रेट द्वारा धारा 260 में उल्लिखित अपराधों में ही अपनाई जा सकेगी। संक्षिप्त विचारण के साक्ष्य के अभिलेखनीय यूँ निर्णय संक्षेप में लिखा जाता है। इस प्रकार जमानत के प्रयोजन के लिए अपराध जमानती यूँ अजमानती होता है। अन्वेषण एवं गिरफ्तारी के प्रयोजन के लिए अपराध संज्ञेय और असंज्ञेय होता है। यूँ विचारण की प्रक्रिया प्रयोजन के लिए अपराध वारंट के मामले में समन मामले विभाजित किया गया है। धारा एक सौ तिहत्तर के पॉइंट टू के अंतर्गत मजिस्ट्रेट को पेश की गई पुलिस रिपोर्ट कहलाती है। ऐसी रिपोर्ट अन्वेषण के बाद पेश की जाती है। पुलिस रिपोर्ट के अंतर्गत चार चार्जशीट की अंतिम रिपोर्ट दोनों आती है। क्या होती है? दो चीज होती है, फाइनल रिपोर्ट होती है और चार्जशीट होती है। ठीक, पुलिस रिपोर्ट के अंतर्गत दो चीजें होती हैं, आपको ध्यान रहना चाहिए। <clears throat> ओके, वारंट मामले में समन मामले के विचार की प्रक्रिया अपनाई, अपनाने, विचार की प्रक्रिया अपनाया जाता है। अभियुक्त गवाहों के पद परीक्षा का अधिकार है, खो देता है। इस प्रकार वारंट मामले का समन मामले की तरह विचार अवैध हो जाता है। Okay, Keshore versus state of A R उन्नीस सौ उनसठ का साइटेशन है। वारंट के मामले में समन की प्रक्रिया अपनाया अपनाया जाता है। यह अनियमितता और यदि अभियुक्त प्राधिकृत किया जाता प्रभाव नहीं होता है। तो इस तरीके से जो होता है। ओके, अब देखते हैं, यह उल्लेखनीय है कि पुलिस रिपोर्ट पर संस्थित वारंट मामले विचार की प्रक्रिया पुलिस रिपोर्ट पर संस्थित समन मामले के विचार की प्रक्रिया को, को महत्वपूर्ण में अंतर नहीं, लेकिन पुलिस रिपोर्ट पर संस्थित मामले की विचार की प्रक्रिया तथा पुलिस रिपोर्ट से अन्यथा संस्थित विचार की प्रक्रिया सारभूत अंतर है। केशव के मामले में पटना उच्च न्यायालय ने निर्णय इस परिप्रेक्ष्य प्रेमदास पर इलाहाबाद उच्च न्यायालय के निर्णय पुलिस रिपोर्ट पर संस्थित की गई है। Bhuj Raj versus state of UP another दो हज़ार ग्यारह के मामले में इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने धारित किया गया <coughs> वारंट के मामले में विचार की प्रक्रिया अपनाई अपनाई गई, वहाँ न्यायालय का पुनः मामले का विचार करने की प्रक्रिया अपनाया जाना सकता है। प्रोविजन अंडर सेक्शन दो सौ उनसठ CrPC made power to court convert trial summon case into trial warrant case. These is no power to the court divert back it the procedure proceed of trial summon case for the case in which the procedure for trial of warrant cases cases has already been adopted. When procedure for trial of warrant case adopted, court can go not go back to procedure for trial a summon case. धारा दो सौ उनसठ में समन मामले विचार की प्रक्रिया को वारंट के मामले में विचार की प्रक्रिया बदलने की सख्त न्यायालय को है, न कि वारंट मामले विचार की प्रक्रिया करना समन मामले के विचार की प्रक्रिया में है। समन मामले में आरोप विचारण की आवश्यकता नहीं होती है। समन मामले में परिवारवादी परिवादी की अनुपस्थिति में दोषमुक्त होता है, तो जबकि वारंट मामले में परिवादी की अनुपस्थिति में प्रभाव दोषमुक्त नहीं होता। विचार के मामले में दोषमुक्त दोषित होता है। <coughs> देखते हैं विचार ट्रायल। दंड प्रक्रिया संहिता की परिभाषा नहीं किया गया है। जांच के पश्चात कार्रवाई से सामान्यतः विचार होता है। क्या होता है? जांच के पश्चात जो कार्रवाई के सामान्यतः विचार होता है, जो जांच होता है, जांच के पश्चात जो है उसके प्रोसीडिंग में होता है सामान्यतः वो विचार होता है। बिना विचार के नहीं मामले निस्तारण होता है। बगैर कुछ मामले का जो है विचारण के बिना विचारण यानी विदाउट ट्रायल के जो है कुछ मामले ऐसे हो जो उसका निस्तारण हो जाता है। क्या हो जाता है? जैसे कि क्या नाम है, पहली वार्निंग और अध्याय इक्कीस ए है, और जैसे कि दो सौ सत्तावन में है क्या है, कंप्लेंट वापस ले लिया जाता है। दो सौ छप्पन में क्या पूर्ववादी अनुपस्थित के कारण हो जाता है। कुछ मामले कुछ कार्रवाई में रोक दिए जाने की है, दो सौ सत्तावन है। अपराधों का समन होना तीन सौ बीस है। ओके, <coughs> अभियोजन वापस लेना तीन सौ इक्कीस है।
और पूर्व दोष सिद्ध दोष मुक्त की स्थिति में धारा तीन सौ है। सह अपराधी को क्षमादान दिए जाने पर धारा तीन सौ छः, तीन सौ सात है। अभियुक्त की मृत्यु के कारण उपशमन हो जाने पर तीन सौ चौरानवे है। <coughs> संज्ञान लेने की परिसीमा समाप्त हो गया, धारा तीन सौ चार सौ अड़सठ है, दस पॉइंट है, उसे याद रखना। फिर एक बार कहते हैं, रिपीट करते हैं, अभिभावक सौदेबाजी अध्याय इक्कीस का है हो जाने पर। दूसरी बात है कंप्लेंट वापस ले जाने पर धारा दो सौ सत्तावन है। तीसरी बात है जो है विड्रॉ ऑफ कंप्लेंट दो सौ सत्तावन में। दूसरी बात है परिवार जो है परिवारवादी की जो प्रेजेंट है नॉन प्रेजेंट में जो है रीजन हो दो सौ छप्पन में है। दूसरी बात है कुछ कार्रवाई रोक दिए जाने का आधार है दो सौ अट्ठावन है। अपराधों का समन होने पर तो तीन सौ बीस है। अभियोजन वापस लिए जाने पर तीन सौ इक्कीस है। पूर्व दोष सिद्ध या पूर्व दोष मुक्त धारा तीन सौ है। सह अपराधी को क्षमादान दिए जाने पर धारा तीन सौ छह तीन सौ सात है। अभियुक्त की मृत्यु के कारण की कार्रवाई का उपशमन हो जाने पर तीन सौ चौरानवे। संज्ञान के लेने के परिसीमा समाप्त हो गया धारा चार सौ अड़सठ है। उपरोक्त धाराओं के अंतर्गत अभियुक्त दोषमुक्त हो जाता है और प्ली बार्गेनिंग के अभियुक्त को जो है पीड़ित पारस्परिक निपटारा होता है। अभियुक्त के अभियुक्त को निपटारा हो जाता प्रतिकर देता है। न्यायालय इस मामले को अनुसार अभियुक्त की परिवीक्षा पर छोड़ दे सक दे सकता है या कुल दंड वन फोर्थ कारावास भी दे सकता है, लेकिन विचार की प्रक्रिया पूर्ण किए बिना आपसी समाधान के आधार पर मामले का निस्तारण हो जाता है। धारा चार वन के अनुसार भारतीय दंड संहिता के अधीन किए गए अपराधों का अन्वेषण, जांच, विचार और उनके संबंध में अन्य कार्रवाई दंड प्रक्रिया संहिता के उपबंधों के अनुसार की जाएगी। चार वन कहता है दंड प्रक्रिया संहिता जो है के अनुसार जो है इसके अधीन यानी भारतीय दंड संहिता के अधीन किए गए अपराध, एक होता है इंडियन पेनल कोड के अकॉर्डिंग जो कोई ऑफेंस होता हो तो उसका जो है इन्वेस्टिगेशन, इंक्वायरी, ट्रायल, उनके संबंध में कोई अन्य अदर प्रोसीडिंग हो दंड प्रक्रिया संहिता के उपबंधों के अनुसार की जाएगी। कोई अदर प्रोसीडिंग है तो दंड प्रक्रिया संहिता के अनुसार की जाएगी। चार धारा चार दो में कहता है धारा छब्बीस धारा छब्बीस छः में संयुक्त प्रभाव, ये कहता है कि यदि शिकायत किए गए अपराध का अन्वेषण या उसकी जांच या उसके विचार दंड प्रक्रिया संहिता के अनुसार किया जाना चाहिए, लेकिन यदि अपराध के बारे में विशेष विधि में विशेष प्रक्रिया दी गई है तो ऐसे अपराध का विचार विशेष न्यायालय द्वारा किया जाएगा और विशेष प्रक्रिया के अधीन ही दंड प्रक्रिया संहिता में दी गई प्रक्रिया लागू होगी। कहने का तात्पर्य है कि धारा चार दो और चार धारा छब्बीस छः का निर्देशन संयुक्त प्रभाव, यदि कोई शिकायत किए गए अपराध का अन्वेषण होता है या उसकी जांच या उसको विचार दंड प्रक्रिया संहिता के अनुसार ही किया जाना चाहिए, लेकिन लेकिन यदि अपराध के बारे में विशेष विधि कोई स्पेशल लॉ बन गया हो और विशेष प्रोसीजर दी गई हो तो ऐसे अपराध का विचारण विशेष न्यायालय द्वारा, जो विशेष न्यायालय गठित की जाएगी <coughs> और विशेष जो है उसकी प्रक्रिया बने उसके अधीन दंड प्रक्रिया संहिता में दी गई प्रक्रिया को लागू होगी। इसको हम उदाहरण से समझ सकते हैं, जैसे मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अधीन पकड़ी गई गाड़ियों को छोड़ने के सख्त निर्दिष्ट प्राधिकारी को दी गई, इसलिए मजिस्ट्रेट को न्यायालय को साधारण अधिकारता है कि इस सख्त को व्यवस्थित रूप से बाहर हो गई है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अनुसूचित अत्याचार अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अधीन अपराधों के विचार के लिए अनुपस्थित जो है, अपराधों के विचार के लिए जो है स्थापित विशेष न्यायालय के अधीन के अधीन अपराधों के साथ ही साथ उसी कार्रवाई में भारतीय दंड संहिता के अधीन अपराधों का भी मजिस्ट्रेट द्वारा सुपुर्द किए बिना संज्ञान जो विचार कर सकता है, यदि अपराध उसी संव्यवहार में किए गए हों। दूसरे शब्दों में अन्य विधि का प्रावधान दंड प्रक्रिया संहिता के प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ चौवन के संदर्भ में <clears throat> अभिभावी होगी, बल्कि विधि प्रावधानों दंड प्रक्रिया संहिता के प्रावधानों के साथ पढ़ा जाना चाहिए। धारा पाँच के अनुसार दंड प्रक्रिया संहिता किसी विशेष विधि पर प्रभावी नहीं होगी। प्रतिकूल प्रभाव वाले निर्दिष्ट उपबंधों से अभिप्रेत है कि इस संहिता में कोई विशिष्ट उपबंध किसी विशेष विशेष विधि को प्रभावित करने हेतु स्पष्ट इंगित करे। यानी जो है प्रतिकूल प्रभाव वाली निर्दिष्ट उपबंध जो है से अभिप्रेत है कि इस संहिता में कोई विशिष्ट उपबंध यानी कोई स्पेसिफिक प्रोविजंस है तो ए, जो स्पेशल लॉज है को प्रभावित करता इफेक्ट करता है तो स्पष्ट है कि इंगित करे या प्रश्नगत विशेष विधि ही प्रभावी होनी चाहिए <coughs> चाहे उसे विशेष विधि के अभिव्यक्त रूप से संदर्भित न किया गया हो और न ही उसे प्रभावी होने का कोई आशय स्पष्ट किया गया हो। <coughs> दंड प्रक्रिया संहिता में सभी प्रकार के आपराधिक मामलों के विचार के लिए प्रक्रिया विहित करती है सिवाय उस विशेष प्रक्रिया के जो तस्मय प्रवृत्त किसी अन्य विधि द्वारा विहित की जाएगी। साधारणतः दंड प्रक्रिया संहिता को निम्नलिखित प्रभावित नहीं करेगी। क्या कोई विशेष विधि, कोई स्थानीय विधि, कोई विशेष अधिकारता या सख्त दी गई कोई विशेष प्रकार की प्रक्रिया। न्यायालय के अवमानना के लिए कार्रवाई सुनिश्चित करने तथा जहां आवश्यक हो अवमानना के लिए दंडित करने उच्च न्यायालय की सख्त का एक विशेष अधिकारता है जो सभी अभिलेख न्यायालय में अंतर्निहित होता है। इसलिए अवमानना के मामले में उच्च न्यायालय संक्षिप्त रूप से निपटारा कर सकता है और अपनी प्रक्रिया अपना सकता है। Central Talkies Limited versus Dwarka Prasad A R उन्नीस सौ इकसठ केस में डिसाइडेड किया गया है। केंद्र सर, केंद्रीय या राज्य सरकार उच्च न्यायालय के अनुरोध करने या उच्च न्यायालय किसी विशेष व्यक्ति को सरकार के अधीन पद धारण करता तो विशेष मामले विशेष वर्ग को मामले को संबंध प्रथम वर्ग तथा द्वितीय वर्ग न्याय मजिस्ट्रेट को पद शक्तियां प्रदान कर सकता है। ऐसे मजिस्ट्रेट विशेष न्यायिक मजिस्ट्रेट सख्त कहलाएंगे और एक ही समय में एक वर्ष से अधिक अवधि के लिए कारावास नियुक्त किए जाएंगे। <coughs> अब देखते हैं लोक अभियोजक और लोक अभियोजन निदेशालय। धारा 24 के अंतर्गत केंद्रीय सरकार या राज्य सरकार उच्च न्यायालय के परामर्श के बाद उच्च न्यायालय में लोक अभियोजक या अपर लोक अभियोजक की नियुक्ति करती है। किसकी नियुक्ति करती है? लोक अभियोजक या अपर लोक अभियोजक की नियुक्ति करती है। कौन करता है? राज्य सरकार। कैसे? केंद्र सरकार। देखिए 24 के अंतर्गत जो है <clears throat> केंद्र सरकार फर्स्ट या राज्य सरकार। उच्च न्यायालय किसको परामर्श देता है? उच्च न्यायालय के परामर्श के बाद उच्च न्यायालय के परामर्श के बाद उच्च न्यायालय में लोक अभियोजक और लोक अभियोजक की नियुक्ति की जाती है। कोई व्यक्ति लोक अभियोजक या लोक अभियोजक नियुक्त किए जाने के का पात्र केवल पात्र केवल तभी होगा जब वो कम से कम सात वर्ष तक अधिवक्ता के रूप में विधि व्यवसाय कर रहा हो। <coughs> ये 24 के धारा चौबीस सात में बताया गया है, सब सेक्शन सात में बताया गया है। कोई व्यक्ति लोक अभियोजक या अपर लोक अभियोजक नियुक्त किए जाने के पात्र केवल तभी होगा जब वो कम से कम सात वर्ष तक अधिवक्ता के रूप में विधि व्यवसाय करता हो। ये धारा 24 के सब सेक्शन सात में बताया गया है। केंद्र सरकार या राज्य सरकार किसी मामले में, किसी वर्ग के मामले में प्रयोजन के लिए किसी अधिवक्ता को कम से कम जो है दस वर्ष तक अवधि की विधि व्यवसाय करता हो, जो विशेष लोक अभियोजक नियुक्त कर सकती है। यानी स्पेशल जो है पब्लिक प्रोसिक्यूटर्स जो है वो बताया गया है, धारा चौबीस के सबसेक्शन आठ में बताया गया है। <clears throat> धारा 24 के सबसेक्शन आठ के परंतु के अनुसार न्यायालय पीड़ित को अनुमति प्रदान कर सकेगा कि वो इस धारा के अधीन अभियोजन की सहायता करने के लिए अपनी पसंद का अधिवक्ता नियुक्त कर ले। सहायक लोक अभियोजक की नियुक्त राज्य सरकार करती है। <coughs> इसकी नियुक्त धारा 25 के अंतर्गत होती है। पुलिस अधिकारी सहायक लोक अभियोजक की नियुक्त नहीं किया जा सकता है। जिला मजिस्ट्रेट किसी अन्य व्यक्ति को किसी विशिष्ट मामले के <coughs> प्रयोजन के लिए लोक अभियोजक नियुक्त नहीं कर सकता है। <coughs> ये प्रॉब्लम मेरे खांसी आती है। जो पुलिस अधिकारी उस मामले के अन्वेषण में भाग लिया है, ये पुलिस पुलिस निरीक्षक से अन्य निम्न में से कोई मामले साधक लोक अभियोजक नियुक्त नहीं कर किया जा सकता है। ओके, अब देखते हैं 25 के अंतर्गत लोक अभियोजन निदेशालय स्थापित करने की सख्त राज्य सरकार को दी गई है।
कोई भी व्यक्ति अभियोजन निदेशक या उप अभियोजन निदेशक के रूप में नियुक्त किए जाए केवल तभी पात्र होगा जो यदि वो अधिवक्ता के रूप में कम से कम दस वर्ष तक विधि व्यवसाय कर रहा हो। न्यायालय के वर्ग प्रत्येक लोक अभियोजक और लोक अभियोजक और विशेष लोक अभियोजक अभियोजन निदेशालय के अधीनस्थ होंगे। धारा सात के अनुसार प्रत्येक राज्य एक सेशन खंड होगा, उसमें सेशन खंड होंगे और दंड प्रक्रिया संहिता प्रयोजन के लिए प्रत्येक सेशन खंड का जिला होगा। उसमें ज़िले होंगे महानगर क्षेत्र के पृथक सेशन खंड वो जिला होगा। राज्य के जिस नगर में जनसंख्या 10 लाख से अधिक है, उस राज्य सरकार का अधिसूचना द्वारा महानगर क्षेत्र घोषित कर सकती है। धारा आठ में बताया गया है, जिसकी संख्या जो है, जनसंख्या जो है दस लाख से अधिक होगा तो उसे महानगर घोषित कर सकती है। तो ये कौन से घोषित? राज्य सरकार के अधिसूचना द्वारा। <clears throat> धारा आठ में बताया गया है। राज्य सरकार प्रत्येक सेशन खंड के लिए एक सेशन न्यायालय स्थापित करेगा। प्रत्येक सेशन न्यायालय में एक न्यायाधीश पीठासीन होगा जो उच्च न्यायालय द्वारा नियुक्त किया जाएगा। <clears throat> जहाँ सेशन न्यायाधीश पद रिक्त होता है वहाँ उच्च न्यायालय के किसी ऐसे अर्जेंट आवेदन के तो जो उस सेशन न्यायालय के समक्ष किया जाता है, अगर लंबित हो तो अपर सहायक सेशन न्यायाधीश द्वारा, यदि अपर या सहायक सेशन न्यायाधीश नहीं है तो सेशन खंड के मुख्य न्याय मजिस्ट्रेट द्वारा निपटाने के लिए व्यवस्था कर सकता। ऐसे प्रत्येक न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट के ऐसे आवेदन पर कार्रवाई कार्रवाई करने का अधिकार है कि धारा नौ में है। राज्य सरकार उच्च न्यायालय के परामर्श के पश्चात किसी स्थानीय क्षेत्र के प्रथम वर्ग या द्वितीय वर्ग के न्यायिक मजिस्ट्रेट की एक से अधिक विशेष न्यायालय किसी भी विशेष कार्रवाई के विशेष वर्ग मामले में विचार करने के लिए स्थापित कर सकती है। धारा ग्यारह। तो प्रत्येक मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट या सेशन न्यायाधीश के अधीनस्थ होते हैं। प्रत्येक अन्य न्यायिक मजिस्ट्रेट सेशन न्यायाधीश के साधारण नियंत्रण के अधीन रहते हुए मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के अधीनस्थ होगा। धारा पंद्रह। उच्च न्यायालय महानगर विशेष मामले में इसके संबंध में महानगर मजिस्ट्रेट प्राप्त की जा सकती है, प्रदान की जा सकती है, <clears throat> परंतु कोई भी शख्स किसी भी व्यक्ति को प्रदत्त नहीं की जाएगी जब तक उसके पास विधिक मामले नहीं होते हैं। तो मैं आज तक जो है आपको इतनी चीज़ें बताई हैं और इसके बाद में हम कल आपको जो है ए, अगला टॉपिक लेंगे, मतलब नेक्स्ट जो है इसी वन लाइनर के माध्यम से आपको जो टॉपिक टॉपिक है उससे क्लियर होते जाएगा। उसके बाद में मैं आप लोग को एक साथ एक काम करिएगा कि आज जो है आप लोग मुझे तो संज्ञेय और असंज्ञेय के मामले में जो है ए, एक आप ऐसा करिएगा कि आप एक नोट बनाइए, नोट बनाइए संज्ञा असंज्ञेय मामले में अंतर क्या है, कंप्लेंट और एफआईआर में अंतर क्या है, दो सवाल है, कंप्लेंट और एफआईआर में अंतर क्या है, और इंक्वायरी ट्रायल, इंक्वायरी ट्रायल ये इसमें अंतर क्या है, ओके, इंक्वायरी ट्रायल में अंतर क्या है, आरोप कितने प्रकार के होते हैं, ये आप शॉर्ट नोट बना दीजिए। <coughs> जब आप शॉर्ट शॉर्ट नोट बनाएंगे और मेरे कमेंट बॉक्स पर आप जो है शॉर्ट नोट बनाकर आप या तो मेरे क्या नाम है उस पर जो है ज़रूर भेज दीजिए। मैं नीचे अपना व्हाट्सअप लिंक, व्हाट्सअप नंबर दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में आप मेरा व्हाट्सअप नंबर लिख लीजिएगा, उस पर ज़रूर दे क्या नाम आप भेजिएगा, मैं देखूँगा कि कितना आप लोग काम करते हैं। देखिए <clears throat> कोई कंपटीशन बड़ी चीज़ नहीं होती है, आप ये दिमाग में निकाल दीजिए। पढ़ने वाला व्यक्ति वहाँ उस मंजिल तक पा सकता है। और मैं देखा हूँ, अभी तक मेरा अनुभव है कि कंपटीशन टफ नहीं होती है। लोगों का एक कहते हैं कि लोग एक कहते हैं एक दूसरे को जो है कॉन्फिडेंस को लो करने में लगे हुए हैं। तो जो आपको पॉजिटिव एनर्जी देता है आप उसी के साथ रहे। जहाँ ज्ञान मिलता है वही अच्छा मित्र होता है। किताबें आपके अच्छे मित्र हैं दोस्त, आप उसी को अपना लीजिए, किताबें पढ़ते रहिए। जरूर एक टेक्स्ट बुक किसी चीज़ का, जैसे कि आपने सीआरपीसी का तो उसका टेक्स्ट बुक आप पढ़िए, और एविडेंस उसका टेक्स्ट बुक पढ़िए, और उसके बाद नोट्स बनाइए। नोट्स बनाने के लिए मैंने जो बताया है वो ज़रूर बनाई, क्या नाम है, ज़रूर नोट तैयार करिएगा। हम उस पर चर्चा करेंगे कि संज्ञा संज्ञा असंज्ञा अपराध क्या है, <coughs> परिवाद और एफआईआर में अंतर क्या है, आरोप किसे कहते हैं, इंक्वायरी ट्रायल किसे कहते हैं। तो इस पर एक और चर्चा करेंगे जो मेंस के पॉइंट्स पॉइंट व्यू से है। तो आप लोग मेरे साथ बने रहें, मेरे चैनल सब्सक्राइब करें रहें। मैं आप लोग को जो होगा मैं बताऊंगा। अभी मेरा जो है स्वास्थ्य थोड़ा बहुत गड़बड़ रहता है, इस वजह से मैं नहीं आ पा रहा हूँ दोस्तों। मैं स्वास्थ्य के लिए इससे लेकर बहुत परेशान हूँ। आप लोगों से ये आशा करता हूँ मेरे स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना करें, दुआएं करें। <coughs> ओके, thank you, धन्यवाद, खुदा हाफिज़, जय हिंद।